हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है AKS Law Classes में। आज हम फिर आपके लिए लेकर आए हैं Company Law के MCQ question part third. इससे पहले हम part first, part second upload कर चुके हैं, उन्हें आप प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। तो हमने इस पार्ट में टोटल 45 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 51, कंपनी अधिनियम 2013 की किस धारा में प्राइवेट कंपनी की परिभाषा दी गई है? ऑप्शन ए धारा 268 में, ऑप्शन बी धारा 225 में, ऑप्शन सी धारा 245 में, ऑप्शन डी धारा 227 में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए धारा 268 में। क्वेश्चन नंबर 52, कंपनी अधिनियम 2013 की किस धारा में विदेशी कंपनी की परिभाषा दी गई है? ऑप्शन ए धारा 245 में, ऑप्शन बी धारा 271 में, ऑप्शन सी धारा 242 में, ऑप्शन डी धारा 256 में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी धारा 242 में। क्वेश्चन नंबर 53, ऐसी कंपनी जो भारत के अलावा किसी अन्य देश में निर्मित हो परंतु भारत में ही किसी स्थान पर व्यापार या कारोबार कर रही हो कहलाती है। Option A private company, option B विदेशी कंपनी, ऑप्शन सी सरकारी कंपनी, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी विदेशी company. Question number 54, company अधिनियम 2013 का विस्तार है। ऑप्शन ए संपूर्ण भारत पर, ऑप्शन बी जम्मू कश्मीर के सिवाय संपूर्ण भारत पर, ऑप्शन सी गोवा पांडिचेरी के सिवाय भारत पर, ऑप्शन डी संपूर्ण भारत और भारतीय क्षेत्र के बाहर। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए संपूर्ण भारत पर। क्वेश्चन नंबर 55, सार्वजनिक कंपनी की न्यूनतम प्रदत्त पूंजी। ऑप्शन ए 5 लाख, ऑप्शन बी 10 लाख, ऑप्शन सी 20 लाख, ऑप्शन डी 30 लाख। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 5 लाख। क्वेश्चन नंबर 56, प्रदत्त पूंजी वह कुल धनराशि है जिसे कंपनी प्राप्त करती है। ऑप्शन ए कंपनी के सदस्यों से, ऑप्शन बी अंशधारियों से, ऑप्शन सी प्रवर्तकों से, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अंशधारियों से।
क्वेश्चन नंबर 57, अपीलीय अधिकरण के सभापति की नियुक्ति होगी। ऑप्शन ए भारत के राष्ट्रपति की सलाह से, ऑप्शन बी भारत के प्रधानमंत्री की सलाह से, ऑप्शन सी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति की सलाह से, ऑप्शन डी सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति की सलाह से। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति की सलाह से। क्वेश्चन नंबर 58, अपीलीय अधिकरण के आदेश के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय में अपील दायर की जा सकेगी। ऑप्शन ए 30 दिन के भीतर, ऑप्शन बी 60 दिन के भीतर, ऑप्शन सी 90 दिन के भीतर, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 60 दिन के भीतर। क्वेश्चन नंबर 59, डैश में कितनी कंपनी के उपनियम समाविष्ट होते हैं? ऑप्शन ए विवरणिका, ऑप्शन बी संगम अनुच्छेद, ऑप्शन सी संगम ज्ञापन, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी संगम अनुच्छेद। क्वेश्चन नंबर 60, कौन सा कथन सत्य नहीं है? ऑप्शन ए कंपनी एक विधिक व्यक्ति है, ऑप्शन बी कंपनी एक नागरिक है, ऑप्शन सी कंपनी एक निगमित निकाय है, ऑप्शन डी कंपनी का शाश्वत उत्तराधिकार होता है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी कंपनी एक नागरिक है। क्वेश्चन नंबर 61, निम्नलिखित में से कौन विवरणिका जारी कर सकता है? ऑप्शन ए सार्वजनिक कंपनी, ऑप्शन बी निजी कंपनी, ऑप्शन सी विकल्प ए और बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सार्वजनिक company. Question number 62, company अधिनियम 2013 के अंतर्गत लघु कंपनी की परिभाषा किस धारा में दी गई है? ऑप्शन ए धारा दो चौरासी में, ऑप्शन बी धारा दो पिचासी में, ऑप्शन सी धारा दो सत्तर में, ऑप्शन डी धारा दो इकहत्तर में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी धारा दो पिचासी में। क्वेश्चन नंबर 63, प्रत्येक कंपनी द्वारा अपनी विवरण, विवरण पत्रिका को किसके कार्यालय में फाइल किया जाना आवश्यक होता है? ऑप्शन ए उच्च न्यायालय में, ऑप्शन बी अपीलीय अधिकरण, ऑप्शन सी रजिस्ट्रार कार्यालय, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी रजिस्ट्रार कार्यालय। क्वेश्चन नंबर 64, कंपनी अधिनियम 2013 की किस धारा में विवरण पत्रिका के रजिस्ट्रेशन संबंधी प्रावधान दिए गए हैं? ऑप्शन ए धारा 17, ऑप्शन बी धारा 25, ऑप्शन सी धारा 26, ऑप्शन डी धारा 36। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी धारा 26। क्वेश्चन नंबर 65, कंपनी अधिनियम 2013 की किस धारा में ऋण पत्र की परिभाषा दी गई है? ऑप्शन ए धारा दो चौरासी में, ऑप्शन बी धारा दो पिचासी में, ऑप्शन सी धारा दो पचपन में, ऑप्शन डी धारा दो तीस में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी धारा दो तीस में। क्वेश्चन नंबर 66, किसी कंपनी के प्रवर्तक वे एक या अनेक व्यक्ति होते हैं जो किसी निश्चित उद्देश्य के आधार पर कंपनी का निर्माण करके उसे चालू करते हैं तथा उस उद्देश्य की पूर्ति के लिए आवश्यक कार्यवाही करते हैं। यह परिभाषा दी है किसने? ऑप्शन ए न्यायमूर्ति काकबर्न ने, ऑप्शन बी पामर ने, ऑप्शन सी लॉर्ड बामिन ने, ऑप्शन डी जस्टिनबर्ग ने। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए न्यायमूर्ति काकबर्न ने। क्वेश्चन नंबर 67, कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 230 में किसकी परिभाषा दी है? ऑप्शन ए लाभांश की, ऑप्शन बी प्रवर्तक की, ऑप्शन सी ऋण पत्र की, ऑप्शन डी सीमा नियम की। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी ऋण पत्र की। क्वेश्चन नंबर 68, कंपनी के नाम में परिवर्तन करने के लिए किसका लिखित अनुमोदन आवश्यक है? ऑप्शन ए राज्य सरकार, ऑप्शन बी केंद्र सरकार, ऑप्शन सी अधिकरण, ऑप्शन डी उच्चतम न्यायालय। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी केंद्र सरकार। क्वेश्चन नंबर 69, परिवर्तन के मामले में केंद्र सरकार की अनुमति आवश्यक है।
ऑप्शन ए, निजी कंपनी से सार्वजनिक कंपनी के मामले में। ऑप्शन बी, सार्वजनिक कंपनी से निजी कंपनी के मामले में। ऑप्शन सी, विकल्प ए और बी दोनों। ऑप्शन डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, सार्वजनिक कंपनी से निजी कंपनी के मामले में। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, एक आधिकारिक परिसमापक यानी ऑफिशियल लिक्विडेटर किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? ऑप्शन ए, केंद्र सरकार के द्वारा। ऑप्शन बी, रजिस्ट्रार के द्वारा। ऑप्शन सी, अधिकरण के द्वारा। ऑप्शन डी, अपीलीय अधिकरण के द्वारा। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, केंद्र सरकार के द्वारा, यानी जो एक आधिकारिक परिसमापक होगा वो केंद्र सरकार के द्वारा नियुक्त किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, कंपनी के स्वैच्छिक समापन के मामले में समापक को कौन नियुक्त करता है? ऑप्शन ए, अंशधारी। ऑप्शन बी, अधिकरण। ऑप्शन सी, अपीलीय अधिकरण। ऑप्शन डी, सर्वोच्च न्यायालय। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, अंशधारी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, विवरण पत्रिका में कपट से संबंधित उल्लेखनीय वाद है। Option A, Royal British Bank बनाम टारक्वांड। ऑप्शन बी, डेयरी बनाम Peake. Option C, Asbury Railway Carriage and Iron Company Limited बनाम रिचे। ऑप्शन डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, डेयरी बनाम Peake. Question number seventy three, Peake बनाम गुर्नी का वाद संबंधित है। ऑप्शन ए, विवरण पत्रिका में दुर्व्यपदेशन के संबंध में। ऑप्शन बी, आंतरिक प्रबंध का सिद्धांत से। ऑप्शन सी, दमनकारी आचरण और कुप्रबंध का संरक्षण से। ऑप्शन डी, परिसमापन से। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, विवरण पत्रिका में दुर्व्यपदेशन के संबंध में। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, सरकारी कंपनी के मामले में लेखा परीक्षक नियुक्त किया जाएगा। ऑप्शन ए, केंद्र सरकार के द्वारा। ऑप्शन बी, कंपनी विधिक बोर्ड द्वारा। ऑप्शन सी, अधिकरण। ऑप्शन डी, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक द्वारा। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक द्वारा। Question number seventy five, auditor के पद के लिए योग्यता है। ऑप्शन ए, जो किसी कंपनी में निदेशक है या रह चुका है। ऑप्शन बी, जो किसी उच्च न्यायालय में न्यायाधीश रह चुका है। ऑप्शन सी, जो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है। ऑप्शन डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, जो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, धारा दो सौ चौवालीस के अंतर्गत दमनकारी आचरण से अनुतोष प्राप्ति के मामले में कम से कम सदस्यों के आवेदन की आवश्यकता होती है। ऑप्शन ए पचास सदस्य, ऑप्शन बी सत्तर सदस्य, ऑप्शन सी अस्सी सदस्य, ऑप्शन डी सौ सदस्य। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सौ सदस्य। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, सार्वजनिक कंपनी में निदेशक की आयु है। ऑप्शन ए पचपन वर्ष, ऑप्शन बी साठ वर्ष, ऑप्शन सी पैंसठ वर्ष, ऑप्शन डी सत्तर वर्ष। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सत्तर वर्ष। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, कंपनी के अधिवेशन की तारीख से पहले कितने दिनों की सूचना अवधि आवश्यक है? ऑप्शन ए पंद्रह दिन, ऑप्शन बी इक्कीस दिन, ऑप्शन सी तीस दिन, ऑप्शन डी पैंतालीस दिन। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी इक्कीस दिन। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन, सार्वजनिक कंपनी के मामले में एक अधिवेशन के लिए न्यूनतम गणपूर्ति यानी कोरम है। ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार, ऑप्शन डी पाँच। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पाँच। क्वेश्चन नंबर एटी, कंपनी के पंजीकृत होने के कितने दिनों की अवधि के भीतर कंपनी को विवरणिका जारी करना होता है? ऑप्शन ए तीस दिन, ऑप्शन बी पैंतालीस दिन, ऑप्शन सी साठ दिन, ऑप्शन डी नब्बे दिन। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी नब्बे दिन। Question number eighty one, associate company वो कंपनी है जिसमें दूसरी कंपनी के कम से कम कितने प्रतिशत वोटिंग शेयर होते हैं? ऑप्शन ए दस प्रतिशत वोटिंग शेयर, ऑप्शन बी पंद्रह प्रतिशत वोटिंग शेयर, ऑप्शन सी बीस प्रतिशत वोटिंग शेयर, ऑप्शन डी तीस प्रतिशत वोटिंग शेयर। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बीस प्रतिशत voting share. Question number eighty two, कंपनी द्वारा जारी किए गए ऋण प्रमाण पत्र को कहा जाता है। ऑप्शन ए अंश, ऑप्शन बी लाभांश, ऑप्शन सी प्रदत्त पूंजी, ऑप्शन डी ऋण पत्र। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी ऋण पत्र। क्वेश्चन नंबर 83, अपीलीय अधिकरण के आदेश के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय में अपील दायर की जा सकेगी। ऑप्शन ए 130 दिन के भीतर, ऑप्शन बी 60 दिन के भीतर, ऑप्शन सी 290 दिन के भीतर, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 60 दिन के भीतर। क्वेश्चन नंबर 84, कंपनी अधिनियम 2013 की किस धारा में अंतर्नियम की परिभाषा दी गई है? ऑप्शन ए धारा दो पाँच में, ऑप्शन बी धारा दो दस में, ऑप्शन सी धारा दो पच्चीस में, ऑप्शन डी धारा दो तीस में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए धारा दो पाँच में। क्वेश्चन नंबर 85, एक नई कंपनी बनाने के लिए दो कंपनियों के संयोजन को जाना जाता है। ऑप्शन ए एकल स्वामित्व, ऑप्शन बी विलयन, ऑप्शन सी निजीकरण, ऑप्शन डी स्टार्टअप। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी विलयन। क्वेश्चन नंबर 86, कंपनी के समापन के क्या आधार हैं? ऑप्शन ए यदि कंपनी ऋण अदा करने में असमर्थ है, ऑप्शन बी यदि कंपनी ने भारत की संप्रभुता के विरुद्ध कार्य किया है, ऑप्शन सी यदि कंपनी बीमार है, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 87, कंपनी के समापन के मामले में प्रशासनिक अधिकारी कौन होता है? ऑप्शन ए निदेशक, ऑप्शन बी अंशधारक, ऑप्शन सी सदस्य, ऑप्शन डी समापक। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी समापक। क्वेश्चन नंबर 88, कंपनी परिसमापक परिभाषा कंपनी अधिनियम 2013 की किस धारा में दी गई है? ऑप्शन ए धारा दो तेईस में, ऑप्शन बी धारा दो पैंतालीस में, ऑप्शन सी धारा दो चौरासी में, ऑप्शन डी धारा दो सत्तर में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए धारा दो तेईस में। क्वेश्चन नंबर 89, निम्नलिखित में से परिसमापक को उसके पद से कौन हटाने की शक्ति इस अधिनियम के अंतर्गत किसको दी गई है?
ऑप्शन ए निदेशक, ऑप्शन बी प्रवर्तक, ऑप्शन सी अधिकरण, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अधिकरण। क्वेश्चन नंबर 90, परिसमापक को उसके पद से हटाने के क्या आधार हैं? ऑप्शन ए दुराचरण, ऑप्शन बी कपट या अपकृत्य, ऑप्शन सी व्रतिक अक्षमता या उचित सावधानी रखने में विफलता, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 91, कंपनी अधिनियम 2013 की किस धारा में कहा गया है कि निदेशक के पद पर केवल व्यक्ति ही नियुक्त किए जा सकते हैं तथा किसी भी कंपनी, फर्म या समामेलित संस्था को कंपनी के निदेशक के रूप में नियुक्त नहीं किया जा सकता है? ऑप्शन ए धारा एक सौ बावन में, ऑप्शन बी धारा 203 में, ऑप्शन सी धारा एक में, ऑप्शन डी धारा एक सौ पैंसठ में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए धारा एक सौ बावन में। क्वेश्चन नंबर 92, कौन एक कंपनी का निदेशक हो सकता है? ऑप्शन ए एक व्यक्ति, ऑप्शन बी एक फर्म, ऑप्शन सी एक निगमित निकाय, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एक व्यक्ति। क्वेश्चन नंबर 93, कोई व्यक्ति कितनी कंपनियों से ज़्यादा कंपनियों में निदेशक का धारण नहीं कर सकता? ऑप्शन ए 10, ऑप्शन बी 15, ऑप्शन सी 20, ऑप्शन डी 25। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 20, यानी कि कोई भी व्यक्ति 20 से ज़्यादा कंपनियों में निदेशक का पद धारण नहीं कर सकता। क्वेश्चन नंबर 94, कंपनी अधिनियम 2013 की कौन सी धारा में कंपनी में कुप्रबंध के निवारण एवं सॉरी कुप्रबंध के निवारण संबंधी उपबंध दिए गए हैं? ऑप्शन ए धारा 242 में, ऑप्शन बी धारा 230 में, ऑप्शन सी धारा 145 में, ऑप्शन डी धारा एक सौ सड़सठ में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए धारा 242 में।
Question number 95, East India Company Britain की सम्राज्ञी एलिजाबेथ के द्वारा कब स्थापित की गई थी? ऑप्शन ए सन 1600 में, ऑप्शन बी सन 1700 में, ऑप्शन सी सन 1650 में, ऑप्शन डी सन 1800 में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सन 1600 में। तो अब तक हमने part first, part second and part third में टोटल 95 क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है। आगे भी हम आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much.